तो दोस्तों, टाटा मोटर्स की तरफ से एक कमाल की और धमाकेदार खबर निकल कर आई है और वो खबर है टाटा के Tiago EV को लेकर। टाटा मोटर्स ने ऑटो एक्सपो 2020 पर आप सभी लोगों को टाटा के Tiago EV को दिखाया था, लेकिन उसके बाद इस कार को विलुप्त कर दिया गया। मतलब गाइस, इस कार की कोई खबर ही नहीं थी। पीछे का रीजन था टाटा मोटर्स को काफी सारे कार्स लॉन्च करनी थी, इंक्लूड इलेक्ट्रिक व्हीकल, और यहाँ पर सब कुछ क्लियर हो चुका है। और अब बारी आती है टाटा के Tiago EV की, और अब आपको ज्यादा वेट नहीं करना है क्योंकि टाटा मोटर्स के एमडी यानी कि शैलेश चंद्रा ने ऑफिशियल अनाउंसमेंट कर दिया है वर्ल्ड ईवी डे के दिन, यानी कि 8 सितंबर को Tata tiago ev को लेकर ऑलरेडी ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो चुकी है। और इस कार को भाई ज्यादा नहीं बल्कि सितंबर 2022 पर ही लॉन्च करने की बात कही गई, यानी कि इसी महीने। तो आप सभी लोगों को कुछ दिन के अंदर ही टाटा मोटर्स की Tiago EV सड़कों पर दौड़ती नजर आ जाएगी। तो गाइस, इस कमाल की खबर के लिए वीडियो को लाइक करना बनता है। इस वीडियो में आपको सभी लोगों को टाटा के Tiago EV को लेकर पूरी डिटेल देने वाले हैं क्योंकि सब कुछ पता चल चुका है, सब कुछ क्लियर हो चुका है। तो भाई आप वेट क्यों करेंगे टाटा मोटर्स की लॉन्चिंग की? अगर पहले ही सब कुछ क्लियर हो जाए तो भाई आप सब लोग प्लानिंग कर सकते हैं Tiago EV को लेकर। तो भाई फटाफट से लाइक करना बिल्कुल ना भूले। दोस्तों सबसे पहले इस कार के एक्सटीरियर की बात करें तो भाई एक्सटीरियर आपने ऑलरेडी ऑटो एक्सपो पर देख लिया है और सेम एक्सटीरियर आपको देखने को मिलेगा, बस थोड़ी बहुत चेंजेस होगी जो आप सभी लोगों को मैं पता बता दूं कि Tiago EV पर आप सभी लोगों को ब्लू कलर के एसेंट देखने को मिलेंगे, जो कि आपको टाटा के नॉर्मल टियागो पर आपको क्रोम एसेंट देखने को मिलती थी ना, मतलब क्रोम की फिनिशिंग सेम वही फिनिशिंग आपको इस कार पर ब्लू कलर के देखने को मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पर ये इलेक्ट्रिक व्हीकल है और टाटा मोटर्स के सभी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पर आपको ब्लू कलर के एसेंट ही देखने को मिलेंगी। जिस तरीके से Tiago EV और Nexon ev पर मिलती है, सेम उसी तरीके से Tiago EV पर भी ब्लू कलर के ग्रिल और बाकी सभी जगहों पर एसेंट देखने को मिलेंगे इसके एक्सटीरियर और इंटीरियर दोनों ही जगह पर। इसके साथ में बात करें तो इस कार के इंटीरियर पर आपको सेम वही सेवन इंच की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगी, एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ में सब कुछ क्लियरली होगा, सेम होगी। और इसके साथ में ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल होगा, सेम सीट्स होगी, फैब्रिक सीट्स होगी और भाई कंफर्ट काफ़ी कमाल के रहने वाली है। इसके साथ में 316 लीटर का जो बूट स्पेस पहले था अभी भी उतना ही है, क्योंकि इसके डायमेंशन को बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं की गई है। टॉप मॉडल पर आपको यहाँ पर भी 15 इंच के टायर्स ऑप्शन मिलेंगे। और यहाँ पर सबसे कमाल की बात इसका कि इंजन, जो कि भाई इंजन नहीं है बल्कि इलेक्ट्रिक मोटर है, जिस तरीके से आपको टाटा के टियागो और टिगोर पर सेम इंजन देखने को मिलती है ना, सेम उसी तरीके से जिस तरीके से टाटा के टिगोर ईवी पर 26 किलोवाट की बैटरी पैक मिलती है ना, सेम वही बैटरी पैक आपको टाटा के Tiago EV पर भी देखने को मिलेगी। यानी कि जिस तरीके से आप सभी लोग नॉर्मल सेडान और हैचबैक पर डिसाइड करते हैं भाई आपको टिगोर पर जाना है या फिर जाना है एक हैचबैक, यानी कि आप सभी लोगों को टियागो लेना है, तो उसी तरीके से अब आपको डिसाइड करना है कि भाई आपको टिगोर ईवी लेना है या फिर लेना है Tiago EV. तो गाइस अब वहाँ पर आप सब लोगों को इंजन पर यानी कि परफॉर्मेंस पर, रेंज पर कोई भी तरह का डिफरेंस नहीं मिलेगा। यहाँ पर भी आपको मिलेगी 26 किलोवाट की बैटरी पैक, 75 bhp की पावर, 170 एनएम तक का टॉर्क और जिसकी रेंज होगी 306 किलोमीटर। और इस कार को भी आप नॉर्मल घर के चार्जिंग से भी चार्ज कर सकेंगे, साथ में फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट होगा, यानी कि लगभग एक घंटे के अंदर इस कार को आप फुल चार्ज कर सकेंगे, मतलब फुल चार्ज मतलब जीरो टू एटी परसेंट या फिर नाइन्टी परसेंट के आसपास चार्ज कर सकेंगे। और ये भी Tigor EV की तरह से ऑटोमेटिक गियर के साथ में आने वाली है। साथ में सेफ्टी की बात करें भाई, डुअल एयरबैग, साथ में A B S plus E B D, rear rear camera, rear sensor, ये सभी कुछ अवेलेबल होगी। साथ में वो सभी सेफ्टी फीचर होंगे, नॉर्मल सेफ्टी फीचर जो आपको टाटा के Tigor EV और टियागो पर देखने को मिलती है। इसके साथ में सबसे कमाल की बात दोस्तों, टाटा के Tiago EV का सबसे बड़ा प्रॉफिट, क्योंकि इस सेगमेंट पर कोई और Electric Car नहीं है, तो टाटा मोटर्स को सबसे बड़ा बेनिफिट इस तरीके से मिल रहा है कि इसका कोई भी कॉम्पिटिटर नहीं है। तो जो भाई मार्केट में पहले आता है वो ज़्यादा लेट तक चलता है, वो ज़्यादा बेहतरीन चलता है। तो यहाँ पर सबसे कमाल की बेनिफिट Tata tiago EV को होगी कि ये इंडिया की सबसे चीपेस्ट Electric Car होने वाली है, जिस कारण से लोग इसको लेना सबसे ज़्यादा पसंद करेंगे। इसका की प्राइस अराउंड 11 लाख के आसपास रह सकती है। अगर इसका की प्राइस उससे कम हो जाती है तो और भी ज़्यादा मजा आएगा। लेकिन अगर इसका की इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करें भाई, इलेक्ट्रिक व्हीकल की जो बैटरी पैक वगैरह होती है उसका की जो प्राइस होती है ऑलरेडी नॉर्मल पेट्रोल से लगभग दोगुनी होती है, तो आपको 10 से 11 लाख के सेगमेंट पर यह कार देखने को मिलेगी। और सबसे कमाल के भाई कोई कॉम्पिटिटर नहीं होगा, तो इस कार के भाई मतलब टॉप सेलिंग पर जाने से कोई भी नहीं रोक सकता। तो गाइस इसी महीने इस कार को लॉन्च किया जाने वाला है टाटा मोटर्स की तरफ से, तो आप सब लोगों को ज़्यादा वेट नहीं करना है। तो कैसी लगी आपको टाटा की टियागो अभी कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना, अपनी राय जरूर से देना। तो इस वीडियो में तो भाई इतना ही था। वीडियो को लाइक और शेयर करना, ऐसे ही कमाल की वीडियोस की अपडेट रहने के लिए भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।